हेले फ्रेंस आप सभी को स्वागत है आप देख रहे हैं आप सभी को हम बताने जाने कि आप किसी भी बैंक का अधार कार्ड से बैंक बैलेंस जान सकते हैं अब दोस्तों अंगुठे मसीम की जरूरत नहीं है दोस्तों अगर आपका अधार कार्ड बैंक से लिंक है तो सिर्फ मैं इस विडियो को फूरे आर्ट देखिएगा आधिक से अधिक शेर किज़ेगा ताकि जितने भी जो bank के जो खत धारक है उनके पास इस वीडियो का notification मिल जाए तो चलिए मैं इस वीडियो को start करता हूँ दोस्तो आप से बता दे कि 100% जो website है जिसका नाम मैं वीडियो के लाइट में बताऊंगा ठीक दोस्तो जब इस website को open किजिएगा तो आपको इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है AAPS इस पर दोस्तो क्या करना है कि आपको click करना है click करने के बाद इस तरह का आपको interface देखने को मिल जाएगा उसके बाद क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पर आपको आधार नमबर डालना है फर्ष्ट में जैसे कि मैं यहाँ पर आधार नमबर अपना डाल देता हूँ उसके बाद दोस्तों यहां पर mobile number डाल दना है कोई भी दिक्कत होगा दोस्तों इस number पर आप contact कर सकते हैं उसके बाद यहां पर नाम डाल दना है कोई भी नाम डाल दना है ठीक है उसके बाद दोस्तों यहां से bank select करना है जिस bank का आप balance जानना चाहते हैं जैसे मैं State Bank of India का मैं बाइलेंस जानना चाहता हूँ ठीक है उसके बाद दोस्तों क्या करना है कि यहाँ पर आपको देख सकते हैं सब्मिट का आप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है जब आप इस पर क्लिक की जगा तो यहाँ पर कुछ रिफ्रेस होगा रिफ्रेस होने के बाद आपके सामने आपके एकाउंट में जितना भी बाइलेंस दोस्तों आप देखा दिये जाएगा जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से आप अपने बाइलेंस शेक कर सकते हैं अगर आपका अधार काट बैंक से लिंक है तो दोस्तो इस app का जो नाम है दोस्तो पेवल्ड है ठीक है दोस्तो पेवल्ड पेवल्ड एक application है दोस्तो या site है उस site पर आप जाकर दोस्तो आप अपने bank का balance जान सकते हैं और किसी भी bank का balance आप पता कर सकते हैं कि आपके खाते में कितना balance है तो दोस्तो अभी तक इस video को like नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब करें जागा तक कि जब भी चैनल का माधेम से वीडियो अपलोड किया जाए किसी भी परकारकत आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए चले मैं इस वीडियो को समाप करता हूँ